Hello everyone, welcome to Genique Education. तो कैसे हैं आप लोग? होपफुली आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों का जो क्रैश कोर्स स्टार्ट हुआ है वो भी सुपर फॉर्म में चल रहा होगा, आप लोग होपफुली एंजॉय कर रहे होंगे। तो कल आप लोग लेक्चर वन नंबर वन देखे होंगे जिसमें बेसिक्स के बारे में बात किए थे हम, जो बुलियन अलजेब्रा का बेसिक्स जो होता है दैट इज योर बुलियन थ्योरम क्या होता है, उससे रिलेटेड जो भी थ्योरम था, एंड लॉ और लॉ, डी मॉर्गन थ्योरम और भी था कॉन्सेंसस थ्योरम, और उस पर बेस्ड जो क्वेश्चन था उसको भी देखे थे। जितना पढ़ाया था मैंने उसी के बिहाफ पे मैं चार पांच क्वेश्चन लिया हुआ था और उसके थ्रू मैं उस जितना भी कॉन्सेप्ट था उसको रिकॉल करवाने की कोशिश किया था, उसको लर्न करवाने की कोशिश किया था। तो आज हम फर्दर उसी लेक्चर को पर प्रोसीड करते हैं और चलते हैं लेक्चर नंबर टू में। तो आज सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं, कल आप पढ़े थे दो लॉ पढ़े होंगे, लॉ ऑफ बुलियन अलजेब्रा में दो लॉ आप पढ़ लिए होंगे। लॉ ऑफ बुलियन अलजेब्रा जो था जिसमें तीन लॉ है, बेसिकली टोटल तीन लॉ है। आप लोग जो पढ़े हैं वो सबसे पहला कम्यूटेटिव लॉ, एक बार इसको रिकॉल कर लेंगे अभी। इसके बाद डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, इसको भी रिकॉल करेंगे क्योंकि ये दोनों ऑलरेडी हो चुका है, ये भी और ये भी, ये दोनों ऑलरेडी कर चुके हैं। थर्ड एंड लास्ट जो है that is your associative law. क्या sir? Associative law, associative law. और ये भी इंपॉर्टेंट है, जिस तरह से ये फर्स्ट इंपॉर्टेंट है commutative law. Sir commutative law क्या होता है? तो कम्यूटेटिव लॉ में मैं आपको बताया, बता चुका हूं, जो इनपुट को इंटरचेंज करने से, मतलब ये कोई Gate है, ये कोई मान लीजिए एक Gate है ये, जिस, जिसका इनपुट ए और बी है, आउटपुट क्या हो जाएगा, एंड Gate है तो क्या हो जाएगा, ए इंटू बी। ऐसे ही तो लिखते हैं ना, रिप्रेजेंटेशन तो यही है। अब देखिए इसके इनपुट को इंटरचेंज करने पे, मतलब इसको यहां कर दे और इसको यहां कर दे, तो इसके आउटपुट में फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब क्या हो जाएगा तो बी इंटू ए, तो ये दोनों A into B equal to B into A होता है। ये इसका मतलब क्या है, ये जो एंड लॉजिक है वो किसको, कम्यूटेटिव लॉ को होल्ड करता है। ओके, यही होता था कम्यूटेटिव लॉ में बेसिकली। ठीक, इसी तरह डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में क्या पढ़े थे, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में सर पढ़े थे अगर, अगर A plus B into C है, मतलब A plus B into C है, तो डिस्ट्रीब्यूटर में क्या था, इक्वल इक्वल पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट करते थे, मतलब ये जो और लॉजिक है वो एंड पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ये है ना, देखिए ये और लॉजिक है और बी और सी के बीच में क्या एंड लॉजिक है, तो ये जो ब्रैकेट लगा है ये देखिए ब्रैकेट, अब इस ब्रैकेट को बोलते हैं पैरेंथेसिस। अब सर ये क्या होता है, तो ये एक ऑपरेटर होता है, अभी मैं बताऊंगा, जस्ट इसके बाद बताऊंगा। जो जब ये ऑपरेटर लगा होता है, ये पैरेंथेसिस लगा होता है, तो सबसे पहले और क्या करेंगे या इस पैरेंथेसिस का करेंगे। जैसे आप पढ़े होंगे बचपन में जब इक्वेशन सोल्व करते होंगे, लीनियर इक्वेशन या फिर जो मीडियम ब्रैकेट, स्मॉल ब्रैकेट, वहाँ पे बोर्ड मास का जो रूल था, तो उसमें बस पता होगा पहले पहले जो ऊपर में रिकरिंग होता था उसको उसको सॉल्व करते थे। इसके बाद जो है वो क्या बोलते थे, बिग ब्रैकेट को करते थे, फिर स्मॉल ब्रैकेट को, लास्ट में जाके जो स्मॉल ब्रैकेट होता था उसको सॉल्व करते थे। ठीक इस तरह भी इसका ऑपरेटर प्रेसिडेंस आएगा। अभी जस्ट बताएंगे इसके जस्ट बाद, इसके बाद जस्ट बाद मैं बताऊंगा जो ऑपरेटर प्रेसिडेंस किसके बारे में मैं बोल रहा हूँ। तो ये जो ऐसे ब्रैकेट लगा हुआ है इसको बोलते हैं पैरेंथेसिस, ठीक। तो इस ये इसका सबसे पहले इसी का होता है, जब हम सॉल्व करने जाते हैं इसमें बुलियन अलजेब्रा में या डिजिटल ILECTRONICS में, तो सबसे पहले इसी को सॉल्व करते हैं, ये जो ब्रैकेट वाला पोर्शन है, ओके। इसके बाद आएंगे और लॉजिक को देखेंगे या फिर एंड लॉजिक को देखेंगे, जिस किसको कैसे देखेंगे, किसका प्रायोरिटी किस तरह से है, सबके बारे में अभी डिस्कस करेंगे और आपको ये क्लियर हो जाएगा। ये है बहुत ही छोटी चीज़ है, इसको लोग इग्नोर कर देता है, लेकिन है बहुत ही इंपॉर्टेंट। अगर बेसिक्स, इसी को बोला जाता है बेसिक्स, बेसिक्स अगर जानते रहिएगा आप लोग तो कभी भी क्वेश्चन में नहीं फंसिएगा आप, स्टेप बाय स्टेप जाएगा, आंसर आएगा आपका। अब देखिए इसमें क्या है, A plus B into C, तो इस दोनों के बीच में क्या है और लॉजिक, और इस बी और सी के बीच में क्या है एंड लॉजिक। तो क्या बोले थे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में, ये जो और लॉजिक है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है एंड पे, यही तो बताए थे ना। तो क्या हो जाएगा, A plus B into A plus C, यही हो जाता था, सिंपल। अब यहीं पे क्या हो जाएगा, A into B plus C. अब देखिए बी प्लस सी के बीच में कैसा और लॉजिक है, और A in A into B plus C, और इसके ब्रैकेट के जो अंदर है और ए है, इस दोनों के बीच में क्या है, एंड है, यही तो है ना एंड लॉजिक। अब इस दोनों में क्या हो जाएगा, एंड गेट क्या हो, डिस्ट्रीब्यूट ओवर हो जाएगा और गेट पे, तो कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा A into B plus A into C, ये भी ब्रैकेट में और ये भी ब्रैकेट में, ओके। यही सीखे थे किसमें, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में। तो ये दोनों ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है सर, मैं इसको रिकॉल करवा दिया हूँ, इस पर क्वेश्चन भी करवाया हुआ था आपको, आई थिंक सब कुछ क्लियर हो गया होगा, ओके। आज पढ़ना है आपको associative law. Sir associative law क्या होता है, तो ये देखिए एसोसिएटिव लॉ क्या होता है। सबसे बेसिक सा एग्जाम्पल, आपको मान लीजिए हम तीन नंबर दे दिए, नंबर दे दिए तीन, one plus two plus four, इसको एडिशन परफॉर्म कीजिए, तो आप में से कोई भी एक बंदा बोलेगा सर ये तो सिंपल है, one two three three four seven, तो ये सेवन कैसा आया ये बताइए। ये सेवन क्या आप एक बार में तीनों को ऐड कर दिए क्या? ऐसा तो नहीं किए, किसी दो को ऐड किए होंगे फर्स्ट टाइम में, फिर उस दो में से जैसे वन और टू को मान लीजिए, किसी दो को यही मान लेते हैं, वन और टू को लिए तो कितना आ गया थ्री, और इसमें फोर ऐड कर दिए कितना सेवन आ गया। कोई बोलेगा सर हम तो हैं खुरापाती दिमाग का, क्योंकि हम तो हैं इंजीनियर, तो हम ऐसा नहीं करेंगे सर, हम कुछ उल्टा सीधा करेंगे। करो भैया, ऐसे ही तो करोगे, पहले इस दोनों को ले लो, तो वन और फोर को लोगे तो कितना फाइव, और बचेगा कितना प्लस टू, कुछ अलग आएगा क्या, सेवन ही तो आ रहा है।
सेवन ही तो आ रहा है ना। तो यही करना है आपको। एसोसिएटिव लॉ में ठीक इसी तरह से होता है। क्या होता है सर, मान लीजिए तीन दे देगा आपको variable A plus B plus C, तो किसी दो को ले लीजिएगा, किसी दो को देखिए इसको एक साथ ले रहे हैं, इसके इक्वल में क्या हो जाएगा A plus B plus C, मतलब जो इस लॉ को फॉलो करेगा, मतलब देखिए इस दोनों को एक साथ लिए और लॉजिक के साथ, फिर इसके साथ लिए और लॉजिक, अब ये इक्वल टू होगा A plus B plus C, मतलब अगर इस दोनों को भी ले ले तो इक्वल ही आएगा। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए देख लीजिए आप, एग्जाम्पल सिंपल सा है, one plus two plus four कितना सेवन ही, तो कोई बोलेगा sir one plus two plus four करेंगे कितना सेवन ही आएगा, one plus two plus four कर लो, क्या सेवन ही तो आ रहा है ना, तो क्या बोलेंगे ये एसोसिएटिव लॉ को होल्ड करता है। अब कोई बोलेगा सर आप वन टू फोर क्यों ले रहे हैं सर, आप तो बोले थे डिजिटल में जीरो वन ही चलता है, बिल्कुल आप जीरो वन ही ले लीजिए, इसके जगह पे कोई दिक्कत नहीं है। जीरो वन प्लस जीरो कितना होगा, जीरो प्लस वन, वन ही तो आएगा भैया, कितना वन ही तो आ रहा है ना। अब कोई बोलेगा सर हम ऐसे नहीं लेंगे, हम लेंगे जीरो प्लस जीरो, इसको दोनों को एक साथ लेंगे और वन को सिंगल रखेंगे, तो zero plus zero zero plus one कितना वन ही तो आएगा, देख लो। मीन्स, मीन्स अगर वेरिएबल को इंटरचेंज कर रहे हैं, वेरिएबल को इंटरचेंज कर रहे हैं, मतलब इसको यहां शिफ्ट कर दें, इसको यहां शिफ्ट कर दें, या फिर ये जो ब्रैकेट है जिसको पैरेंथेसिस बोले, इसको पहले ए प्लस बी में लगा फिर बी प्लस सी में लगा दे, ये दोनों अगर इक्वल हो जाएगा, ये देखिए ये दोनों इक्वल आ जाएगा तो क्या बोलेंगे, ये एसोसिएटिव लॉ को होल्ड करता है। ओके, अब ये तो हो गया और लॉजिक के साथ गेम, इसमें भी तो एंड लॉजिक आएगा, दोनों के बारे में पढ़े हैं। देखिए अभी इसके बारे में क्या था, और लॉजिक के साथ और एंड लॉजिक दोनों के साथ पढ़े हैं, तो इसके, इसके साथ ना इंसाफी हो जाएगा। इसमें भी देख लेते हैं क्या, एंड के साथ भी देख लेते हैं, बिल्कुल क्या हो जाएगा, ये देखिए ए इंटू बी इंटू से इक्वल टू हो जाएगा A into B into C, तो ये बोलेंगे क्या एसोसिएटिव लॉ को होल्ड करता है। वही बात हो गई, अगर मान लीजिए one into two plus three दे दिया किसी को, तो इतना तो ब्रिलियंट है नहीं, इसको देख करके सिक्स तो सब बोल देगा, लेकिन प्रोसीजर क्या है इसके बैक एंड पे, पहले वन और टू को मल्टीप्लाई किया कितना टू आया, फिर टू को थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया कितना सिक्स ही तो आ रहा है। कोई बोलेगा sir three is to two को मल्टीप्लाई किया कितना आया सिक्स, फिर सिक्स को वन से मल्टीप्लाई कीजिएगा आएगा सिक्स, तो सिक्स ही तो आ रहा है अल्टीमेट। तो चाहे इसको एक साथ कीजिए या फिर इस दोनों कीजिए, इसको अलग कीजिए, तो जो यहाँ जो प्रोसीजर इस तरह का होगा और जो इसको फॉलो करेगा मीन्स वो एसोसिएटिव लॉ को फॉलो कर रहा है, वो एसोसिएटिव लॉ का पालन कर रहा है। ओके, यहां तक क्लियर हो गया, ये तीनों लॉ क्लियर, बेसिक्स लॉ। चलिए अब बढ़ते हैं आगे, अब बढ़ते हैं आगे, अब क्या देखते हैं सर, तो अब देखते हैं ऑपरेटर प्रेसिडेंस, जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे थे। टॉपिक का नाम लिखिएगा प्रायोरिटी ऑफ ऑपरेटर, ये क्या होता है सर? प्रायोरिटी ऑफ ऑपरेटर, मतलब किसको पहले सॉल्व करेंगे। अगर एक इक्वेशन दे दिया जाए, उसमें बहुत सारा चीज दे दिया जाए, एंड लॉजिक दे दिया जाए, और लॉजिक दे दिया जाए, ब्रैकेट लगाया जाए जिसको पैरेंथेसिस बोला जाता है, और भी बहुत सारा चीज दे दिया जाए, तो उसको सॉल्व हम कैसे करेंगे? तो वही चीज को करने के लिए ये देखिए, सबसे पहला जो दे देगा पैरेंथेसिस, इसको ऐसे ब्रैकेट लगा रहता है, स्मॉल ब्रैकेट से रिप्रेजेंट करते हैं, ओके। दूसरा होता है नोट, तीसरा होता है एंड, और चौथा होता है और। क्या क्या होता है? पैरेंथेसिस, नोट गेट या no, not logic, and logic और लॉजिक, पता है। तो इसमें जो प्रायोरिटी होता है वो इस तरह से चलता है, इस तरह से। मीन्स, मीन्स सबसे पहले अगर इक्वेशन में ये ब्रैकेट प्रेजेंट हो तो सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका मैक्सिमम हो जाएगा, और मिनिमम किसका होगा, और का हो जाएगा मिनिमम। मतलब और लॉजिक को सबसे लास्ट में सॉल्व करेंगे। अगर ये लगा है तो सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे, इसके बाद नोट गेट जो होगा उसको सॉल्व करेंगे, इसके बाद एंड गेट को, इसके बाद और गेट को। तो सबसे लास्ट जो होगा वो क्या होगा, और गेट हो जाएगा, और लॉजिक सबसे लास्ट में जाके सॉल्व होगा। अब सर इस पे क्वेश्चन कैसे आएगा? ये तो या तो ये एप्लीकेशन बुलियन अलजेब्रा को सॉल्व करने में यूज आ जाएगा, जो जो बुलियन इक्वेशन बहुत लंबा लंबा दे देता है, या फिर ऐसे ही पूछ सकता है which of the following have minimum priority. तो मिनिमम किसका है, सबसे मिनिमम किसका है, और लॉजिक का। तो देखिए चार है, इसको याद रखना है। अब क्योंकि ईएससी में जो है यही छोटे छोटे कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन पूछते हैं जिसको कि आप इग्नोर कर देते हैं, और इस बार का गेट का पैटर्न भी देखिएगा तो आपको यही लगेगा। खास करके डबल ई ब्रांच में जो है वो इसी तरह से फोकस किया गया, जिसको स्टूडेंट छोड़ देता है ना, इग्नोर कर देता है, वहां से क्वेश्चन उठा के डाल देता है। तो आपको ये सोचना ही नहीं है जो कौन सा ये है जिसको फोकस करें। आपके जो जितना सिलेबस में है ना उसको पूरी तरह से कवर करके जाइए, उस पर पूरी तरह से फोकस डाल के जाइए, अपने आप चीजें सुपर फॉर्म में जाने वाला है एग्जामिनेशन में। ओके, चलिए अब ये हो गया, अब चलते हैं आगे। ये क्लियर। अब पढ़ते हैं एडवांटेज ऑफ मिनिमाइजेशन। देखिए थ्योरिकल अप्रोच इसीलिए बता रहे हैं जो बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है, जो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तब हम दिखाएंगे आपको। एडवांटेज ऑफ मिनिमाइजेशन, मिनिमाइजेशन का क्या एडवांटेज है सर, ये मिनिमाइजेशन होता क्या है, तो आप लोग बताइए। मिनिमाइजेशन के बारे में मैं लास्ट क्लास में भी बात किया होता। मिनिमाइजेशन क्या होता है? मिनिमाइजेशन मान लीजिए कोई सर्किट है, लाइक इस तरह से ए बी, ए बी नहीं, हम इस तरह से ले लेते हैं ना एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, बहुत अच्छा हम क्वेश्चन एक सेट किए होते हैं एग्जाम्पल में।
देखिए इस तरह से रहेगा, एग्जाम्पल से समझा रहे हैं हम, X Y plus X Y bar into W Z, ये हो गया एग्जाम्पल मान लीजिए। अब देखिए इसमें क्या है, अभी देखिएगा इसको, इससे मिनिमाइजेशन को हम डिफाइन कर रहे हैं। वैसे बता देंगे तो हो सकता है आपको याद ना रहे, थ्योरी पूछ दिया तो एग्जाम में हो सकता है स्किप कर जाए, लेकिन इसके थ्रू समझाने की कोशिश करना है। ये देखिए X Y plus X Y bar into W Z, इसका मीनिंग क्या हुआ, कोई बताएगा इसका मीनिंग क्या हुआ, बताइए। तो सर यहाँ पे एक्स वाई दिख रहा है और यहाँ एक्स वाई बार दिख रहा है, यहाँ डब्ल्यू जेड दिख रहा है, मीन्स, मीन्स ये दोनों जो वेरिएबल है इसी पे बार दिख रहा है। तो हम आपको फर्स्ट क्लास में बताए थे जहां पे वेरिएबल ज्यादा होने लगे वहां पे उस दोनों को मर्ज करके एक वेरिएबल नाम दे दो। मतलब सर यहाँ पे देखिए एक्स वाई, एक्स वाई ये है ना, इसको लेट करके मान लेते हैं हम एम, मान सकते हैं, लेट तो कर ही सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लास्ट में फिर इसका वैल्यू पुट कर देंगे। अगर हम इसको एम मान लें और इसके बाद अगर इस यहाँ पे पुट करें तो ये तो हो जाएगा एम प्लस ये कितना हो जाएगा, यही सेम फंक्शन है जिसको एम माने उसका अगर बार लगा दे तो यही हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा एम बार। और ये जो है डब्ल्यू जेड, इसको भी कुछ नाम दे देते हैं क्योंकि सूट नहीं कर रहा है ये, तो इसको हम नाम दे देते हैं एन, लेट इसका नाम दे दिए एन। अब देखिए ये फंक्शन को देखने में ये देखिए पहले कितना टिपिकल दिख रहा था, लेकिन अब कितना अच्छा दिख रहा है। तो इसको सॉल्व कर सकते हैं सर सिंपल, कैसे, ये देखिए इसके बीच में क्या है एंड लॉजिक, और इसके बीच में क्या है, इस दोनों के बीच में और लॉजिक, इसको और इस दोनों के बीच में क्या और लॉजिक है, और इस दोनों के बीच में एंड लॉजिक है। तो हम आपको अभी बताए थे डिस्ट्रीब्यूशन लॉ में जो ये जो और लॉजिक है वो दोनों पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, और लॉजिक जो है इस एंड गेट पे क्या हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो क्या होगा ये देखिए, एक बार एम प्लस एम बार बनाएगा इंटू एम प्लस एन बनाएगा। तो आपको हम बताए हुए थे law of Boolean algebra, sorry Boolean theorem बता रहे थे, उसमें एक प्रॉपर्टी आया हुआ था किसमें, और लॉजिक में, क्या sir A plus A bar कितना देता है, वन तो देता है, तो एम प्लस एम बार कितना हो जाएगा वन इज टू, ये तो एज इट इज रहेगा क्योंकि एम प्लस एन है, कितना हो जाएगा एम प्लस एन। अब इसको मल्टीप्लाई करेगा एम प्लस एन से तो एम प्लस एन ही आएगा। अब पुट कर दीजिए, एम एन तो कोई टर्म नहीं था, एक्स वाई का टर्म में चीजें था, लेकिन हम माने थे एम एन, तो एम किसको माने थे, एक्स वाई को, प्लस एन किसको माने थे, डब्ल्यू जेड को। तो ये हो गया मेरा, मेरा मिनिमाइजेशन। अब सर इसमें कुछ समझे नहीं है तो आप सिंपल बुलियन अलजेब्रा लगाए और इसको सोल्व कर दिए। अब समझा रहे हैं ना, अभी इससे कनेक्ट करेंगे ना हम इसको। ये देखिए यहाँ देखिए एक्स वाई है, अगर इसको रिप्रेजेंट करना होता गेट में हम दिखाएंगे तो क्या लगता है यहाँ पे इस, इस दोनों के बीच में क्या है, एंड गेट लगा है तो एक एंड गेट लगता। कैसे सर, ये देखो यहाँ होता एक्स, यहाँ होता वाई, तो जाके बनता यहाँ क्या एक्स इंटू वाई, जो कि दिख रहा है यहाँ पे। ओके, फिर बनता एक्स, एक्स इंटू वाई, या यहीं पे एक लगता क्या, यहाँ पे एक नोट गेट लगा देता, तो यहाँ पे बनता क्या आकर के एक्स इंटू वाई का बार, यही होता। और एक बनता क्या डब्लू इंटू जेड, यहाँ पे फिर एक नोट गेट लगाना पड़ता, ये डब्लू और ये जेड, तो यहाँ पे क्या आता डब्लू इंटू जेड, यही होता डब्लू इंटू जेड। और फिर इस दोनों को यहाँ पे लगा के एक एंड गेट लगाते और फाइनल आउटपुट आता W Z into X Y bar. तो देखिए एक दो तीन चार, कितना गेट लग रहा है, चार गेट लग रहा है। लेकिन जब इसको सोल्व किए, जब इसको सोल्व कर लिए तो आया क्या फंक्शन ये, और इसको इंप्लीमेंट करने के लिए कितना गेट लगेगा, तीन ही गेट लगेगा। कैसे, ये देखिए इसको इंप्लीमेंट कर रहे हैं यहाँ पे, तो देखिए x इंटू वाई है तो यहाँ पे आएगा x और यहाँ पे आएगा y, तो ये आ जाएगा एक्स वाई। इसके बाद क्या है, डब्लू जेड है, फिर एक नोट गेट लीजिए, यहाँ पे डब्लू यहाँ पे जेड, और इस दोनों के साथ क्या एक और गेट लगा दीजिए, तो हो गया कितना X into Y plus W into Z, यही तो है आउटपुट पे। अब देखिए यहाँ तीन गेट लगा और यहाँ एक दो तीन चार गेट लगा, यहाँ तो गेट कम हो गया सर ये फाइनल में जब इसको सोल्व कर लिए तो। तो यही तो मिनिमाइजेशन का बेनिफिट है। जब मिनिमाइज करते हैं किसी सर्किट को, जब मिनिमाइज फॉर्म में लिखते हैं तो क्या क्या होता है, सबसे पहले जो ये गेट है नंबर ऑफ गेट, तो नंबर ऑफ गेट जब कम होगा तो उसका फिजिकल जो दिखेगा आपको, फिजिकल स्ट्रक्चर वो क्या दिखेगा, छोटा दिखेगा, बहुत पतला दिखेगा। तो इस चीज़ को आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। अब आपको क-, समझ में आएगा। आप आज से दस साल पहले जाइए, आठ साल पहले जाइए, तो पहले चाइनीज़ मोबाइल जो आता था वो कितना मोटे मोटे साइज में आता था, लेकिन अब जब मोबाइल आ रहा है, जब आज से दस साल बाद आप जब आ गए हैं तो पतला पतला मोबाइल आ रहा है। उसमें यही ट्रांजिस्टर का कॉन्सेप्ट है। और हर एक टू ईयर में जो है ट्रांजिस्टर जो है एक दूसरे में वो कितना हो रहा है, इसका डबल होता जा रहा है, डबल होता जा रहा है, मतलब उसका साइज जो है। आप वी एल एस आई में ये थ्योरी पढ़े होंगे आप। तो यही कारण है जब, जब ट्रांजिस्टर का साइज है वो नंबर ऑफ कंपोनेंट ज़्यादा होगा तो सिंपल सी बात है उस, उसका फिजिकल स्ट्रक्चर बहुत बड़ा दिखेगा, इसका साइज बिग, बिग दिखेगा। लेकिन वहीं जब मिनिमाइज कर देंगे इक्वेशन को तो नंबर ऑफ गेट कम लगा, लगेगा और उसका कम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा। तो सबसे पहला एडवांटेज लिखिएगा, एडवांटेज ऑफ मिनिमाइजेशन में क्या, complexity less अब सिंपल सी बात है, जब कम GATE लगेगा तो पावर कंजम्पशन भी क्या करेगा, कम ही तो करेगा मेरे भैया, तो लेस पावर कंजम्पशन। और पता है जब नंबर ऑफ GATE कम लगाएंगे तो मुझे पैसा भी कम ही उसमें लगाना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, कॉस्ट क्या होगा, लेस कॉस्ट। और चौथा क्या होगा, मोस्ट इंपोर्टेंट, ये बताइए चौथा क्या होगा मोस्ट इंपोर्टेंट, जल्दी से बताइए आप लोग। Complexity less, less consumption, less cost, और जब इतना कुछ हो जाएगा तो फिर फाइनल में क्या होगा, जल्दी से बताइए, आप लोग बताइएगा, मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि पता है देखिए यहाँ पे क्या है, ये इसका स्ट्रक्चर ये है और इसका स्ट्रक्चर ये है। अब यहाँ पे इनपुट डालेंगे, मान लीजिए यहाँ पे इनपुट दिए, यहाँ पे इनपुट दिए, टर्मिनल तो यही है, input terminal, input terminal, output terminal ये है, एक आउटपुट। यहाँ पे देखिए चार इनपुट है ये और आउटपुट ये है, तो मान लीजिए यहाँ पे इनपुट दिए, यहाँ तीन GATE लगा, तो प्रोसेसिंग टाइम कुछ होगा, नैनो सेकेंड माइक्रो सेकेंड कुछ भी होगा, आउटपुट दे देगा। और यहाँ पे ज़्यादा GATE लगा, एक दो तीन चार GATE लगा, तो यहाँ जब इनपुट देंगे तो सब में पास होगा तभी तो देगा ना, मतलब जब मिनिमाइज हो जाएगा सर्किट तो उसका जो क्या बोलते हैं रिस्पॉन्स टाइम जो होता है, मतलब इसका आउटपुट देने का क्या होगा कैपेसिटी जल्दी हो जाएगा, मतलब स्पीड क्या हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा। तो ये भी हो जाएगा, ये क्या स्पीड फास्ट हो जाएगा। तो ये ऐसे याद रखिएगा, चीजें कनेक्ट होगा, आपको याद रहेगा चीजें। और इसी में जब थ्योरिकल क्वेश्चन आ गया ना तो चीजें को इजीली आप टैकल कर पाइएगा, इजीली टिक करके और प्लस वन या प्लस टू करके आगे बढ़ जाइएगा। तो ये चार एडवांटेज है, इसको याद रखिएगा आप। Complexity less, less consumption, less power consumption, sorry यहाँ लेस पावर कंजम्पशन लिखिएगा, less power consumption, less cost और स्पीड फास्ट हो जाएगा, या फास्ट स्पीड कुछ भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। मतलब क्या, इनपुट से आउटपुट जाने का क्या होगा, रिस्पॉन्स टाइम कम हो जाएगा। ओके, चलिए यहां तक क्लियर सबको। अब बढ़ते हैं आगे, अब पढ़-, पढ़ते हैं representation of, representation of Boolean function. Boolean function को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे सर, क्या पढ़ना है? इससे पहले एक नोट पॉइंट लिख लीजिए आप लोग। नोट पॉइंट, नोट पॉइंट का पहला पॉइंट है if n number of variable are present. ऊपर लिखेगा if n number of variables are present, Then then total number of, then if n number of variable are present then total number of, पहला total number of possible combination, possible combination कितना हो जाएगा? जब n number of variable present होगा तो total number of possible combination कितना होगा? Two to the power n। ये याद रखिएगा, total number of possible combination कितना हो जाएगा? Two to the power n. और इसी में पूछ लिया जाएगा टोटल पॉसिबल बूलियन फंक्शन कितना होगा। दूसरा क्या पूछ लेगा? Total possible Boolean function, Boolean function ये कितना होगा? तो ये हो जाएगा two is to two to the power n. कितना? Two is to two to the power n. Sir इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? ये देखिए two to the power n है, ये two to the power two to the power n है, तो दो के पावर में दो और इसके पावर में एन है। अब देखिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में ले लेते हैं n equal to two variable, two variable है मान लेते हैं, एन का वैल्यू कितना दिया गया है? टू, वेरिएबल टू देते हैं, मीन्स एन का वैल्यू टू है। ओके, अब जब एन का वैल्यू टू आ गया मतलब वेरिएबल टू आ गया। अब टू वेरिएबल मीन्स क्या? ए भी हो सकता है, एक्स वाई हो सकता है, वाई जेड हो सकता है, कुछ भी दो वेरिएबल है। ओके, ए भी हो सकता है। अब तो यहाँ पूछेगा total number of possible combination कितना हो सकता है, तो अभी तक आपको पता भी होगा। मान लीजिए ए और बी दो वेरिएबल लेते हैं, इसमें इससे कितना कॉम्बिनेशन पॉसिबल है बताइए, कितना पॉसिबल कॉम्बिनेशन है? तो टू टू दी पावर कितना, टू फ्रॉम दिस, तो चार ही तो आता है ना। कैसे कैसे देखिए, zero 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 one one zero one one, इसके अलावा भी कुछ बना सकता है क्या कोई? ये चार ही तो कॉम्बिनेशन पॉसिबल है ना, ये चार ही कॉम्बिनेशन तो पॉसिबल है ना, इसके अलावा तो कुछ नहीं हो सकता है। कोई बोलेगा सर तीन ले लेंगे एन का वैल्यू, मतलब n equal to three variable लेंगे तो कितना हो जाएगा? तो ले लीजिए एन का वैल्यू थ्री, ए बी और सी, तो जीरो जीरो से वो लेकर के वन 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 तक जाइएगा तो आठ ही तो कॉम्बिनेशन बनेगा ना, आठ ही कॉम्बिनेशन बनेगा। और यहां से निकाले टू टू पावर कितना, थ्री, कितना आ रहा है, एट ही तो आ रहा है ना। कोई दिक्कत यहां तक किसी को दिक्कत नहीं आना चाहिए, बहुत ही आसान चीजें पढ़ रहे हैं हम, लेकिन ये सब आता है थ्योरिकल क्वेश्चन में, ये ई एस ई में, इसलिए मैं इसको कवर कर रहा हूं। ओके, अब चलिए आगे, ये तो हो गया सर इसकी बात हो गई। ये पूछेगा total number of possible combination, तब आप बता दिए। अगर ये पूछ लेगा टोटल पॉसिबल बूलियन फंक्शन कितना होना चाहिए, तो इसके बारे में भी बात करते हैं।
Total possible Boolean function, और पूछता यही है, कॉम्बिनेशन तो सबको पता है। Total possible Boolean function two to the power two to the power कितना होगा, टू। तो पहले दो के पावर में दो है तो चार हो जाएगा, तो टू के पावर में फोर, और ये आ कितना जाएगा, सिक्सटीन आ जाएगा। तो total number of possible Boolean function, total possible Boolean function जो होगा दैट इज सिक्सटीन होगा। कितना होगा, सिक्सटीन होगा। अब ये सिक्सटीन कौन कौन सा होगा, ये आपका काम है, आप लिख करके कमेंट सेक्शन में लिखोगे। ये सिक्सटीन कौन कौन सा होगा, ये आपका काम रहा खोज के कमेंट सेक्शन में लिखना। सिक्सटीन बुलियन फंक्शन मैं बता दे रहा हूं, कुछ कुछ बता दे रहा हूं मैं। पहला देखिए, पहला तो सबसे पहले जीरो हो जाएगा एक फंक्शन, फिर इसमें वन आ जाएगा, मान लेते हैं एक्स और वाई मान लेते हैं, तो ये जो इसमें टोटल पॉसिबल बुलियन फंक्शन कितना, एन का वैल्यू टू माने हैं ना, ये टू जो मान लेते हैं हम, एक एक्स और एक वाई मान लेते हैं, तो एक जीरो एक वन, इसी तरह से तीसरा कितना एक्स बार आ जाएगा, चौथा कितना वाई बार आ जाएगा, एक दो तीन चार, इस तरह से सोलह तक जाएगा, सोलह आएगा। ये तो चार ही हुआ, बारह आप लोग लिखिएगा, बारह आप लोगों को लिखना है और ये कमेंट सेक्शन में डालना है आपको, तभी तो पता चलेगा ना टोटल पॉसिबल बुलियन फंक्शन कितना होता है। चार मैं लिख दिया हूँ, zero one X bar Y bar, इसी तरह से चलता रहेगा, X Y bar X bar Y, इस तरह से कितना बनेगा, सोलह बनेगा। और सोलह आपको चार लिख दिया हूँ, ट्वेल्व, बाकी रिमेनिंग जो ट्वेल्व है ये आपको लिखना है और आप लिख करके जरूर बताइएगा इसमें। ओके, चलिए ये भी क्लियर हो गया। अब चलते हैं आगे, अब चलते हैं आगे। थ्योरिकल पोर्शन थोड़ा कवर कर लेंगे, फिर हम चलेंगे न्यूमेरिकल पे। और पता है ना न्यूमेरिकल पे हम फोकस बहुत ज़्यादा करने वाले हैं, लेकिन थ्योरी को छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि यहाँ थ्योरिकल क्वेश्चन भी आएगा और थ्योरिकल क्वेश्चन भी हम बनाने वाले हैं। ठीक, तो पहले कवर कर लेते हैं थोड़ा थ्योरी, फिर मैं स्विच करूंगा आपके न्यूमेरिकल पे। ओके, चलिए, वेल एंड गुड है, बहुत अच्छी बात है। अब चलते हैं आगे। अब हम पढ़ने वाले थे representation of, representation of Boolean function. ये क्या होता है sir, representation of Boolean function क्या होता है, कैसे कैसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप लोग अभी तक करते भी आ रहे होंगे, ये सब चीजें आप लोग कर रहे हैं, आपको मतलब कर रहे हैं लेकिन पता नहीं चला जो इसको यही चीज बोलते हैं, मुझे तो ये लगता है, लेकिन आज क्लियर हो जाएगा ये क्या होता है। तो इसको दो तरीका होता है रिप्रेजेंट करने का, एक होता है कैनोनिकल फॉर्म, कैनोनिकल फॉर्म जिसको बहुत लोग इग्नोर कर देते हैं, और जो इग्नोर करते हैं बस एग्जाम में तो वहीं से क्वेश्चन पूछता है जिसको आप इग्नोर समझते हैं, जिसका कोई वैल्यू नहीं है। कैनोनिकल फॉर्म से इस बार भी GATE में क्वेश्चन आया था, आप इसी ब्रांच वाले जाके देख लीजिएगा। इस बार GATE का वन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा था कैनोनिकल फॉर्म से डिजिटल ELECTRONICS में, आप जाके चेक कीजिएगा। ओके, इसके बाद दूसरा आता है मिनिमल फॉर्म। मिनिमल फॉर्म, अब सर ये दोनों होता क्या है सर ये बताओ, ये तो समझ गए, एक का नाम है कैनोनिकल फॉर्म, पहला कैनोनिकल फॉर्म और दूसरा हो गया मिनिमल फॉर्म। लेकिन सर इसको मतलब ये होता क्या है, कैसा होता है, ये तो मुझे पता ही नहीं है, ये तो बता दीजिए। तो आप लोग बताएगा मुझे ये होता क्या है, मैं तो बस बता दिया नाम कैनोनिकल फॉर्म में। और जो हम लोगों का जी, मेरा जी स्कोर, जी कोड, जी ट्वेंटी एट का वीडियो देखे होंगे GATE के प्रिपरेशन के दौरान, उसको ये सब चीज़ें जरूर पता, क्योंकि ये सब चीज़ें हम क्वेश्चन के थ्रू सिखाए थे और बहुत अच्छी तरह से सिखाए थे, जिससे कि आप लोग जल्दी भूल ना पाए। और जो नहीं देखे होंगे वो यहाँ पे सीख लेंगे। अभी अभी मैं वही सिखाने वाला हूँ जो कैनोनिकल फॉर्म क्या होता है और फिर मिनिमल फॉर्म क्या होता है। तो कैनोनिकल फॉर्म में देखिए ये क्या होगा, कोई कहीं भी फंक्शन रिप्रेजेंट क्या रहेगा, ए बी सी। यहाँ एफ ए बी सी मतलब क्या, इतना तीन वेरिएबल का फंक्शन है, तो यहाँ पे मान लीजिए लिखेंगे A B C plus A B C bar plus A B bar C. इस तरह से अगर लिखा हुआ रहे मीन्स ये कौन फॉर्म में है, ये कैनोनिकल फॉर्म में है सर। सर इसमें क्या है ऐसा जो समझेंगे, इसमें ये है जो जितना वेरिएबल यहाँ पे दिया गया है वन टू थ्री, हर एक वे-, हर एक मीन टर्म में, इस मीन टर्म में, इस मीन टर्म में, इस मीन टर्म में, मीन टर्म में, हर एक मीन टर्म में सारे वेरिएबल प्रेजेंट होना चाहिए। आइदर वो सिंपल, चाहे वो अनकम्प्लीमेंटेड फॉर्म में हो, चाहे वो कंप्लीमेंटेड फॉर्म में हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन वो वेरिएबल प्रेजेंट होना ये इंपॉर्टेंट है। और ये जब प्रेजेंट होगा तो हम उसको बोलेंगे कैनोनिकल फॉर्म। कौन सा फॉर्म? कैनोनिकल फॉर्म। तो सर मिनिमल फॉर्म में क्या होगा? अभी देखिए मिनिमल, मिनिमल फॉर्म में क्या होता है, ये तो होगा क्या कैनोनिकल फॉर्म। इसमें क्या होता है, जितने भी वैल्यू है यहाँ पे देखिए वन टू थ्री, तो ये तीनों प्रेजेंट है, लेकिन इसमें क्या हो जाएगा, इसमें जो प्रेजेंट होगा तीनों वेरिएबल, और मिनिमल फॉर्म में क्या होगा, तो अभी देखिएगा, मान लीजिए F A B C equal to, मान लीजिए दिया गया है आपको A plus A B bar C plus A B C bar, ये दे देगा, मान लीजिए ये दे दिया। अब देखिए कोई बोलेगा सर ये भी तो कैनोनिकल फॉर्म में है? नहीं है। क्यों नहीं है? देखिए ये जो ए है उसमें ए ही प्रेजेंट है, बाकी वेरिएबल है ए बी सी, तीन वेरिएबल का ये है फंक्शन, लेकिन यहाँ पे देखिए ए प्रेजेंट है, बाकी इस दोनों में तीनों प्रेजेंट है। अगर यहाँ पे बी सी प्रेजेंट होता तो हम इसको बोल देते क्या, ये भी कैनोनिकल फॉर्म में है। अब देखिए इसको मिनिमल फॉर्म कैसे बनाएंगे, तो इसको मिनिमाइज करना पड़ेगा। तो मिनिमाइज कैसे करते हैं, बुलियन अलजेब्रा यहाँ लगा देते हैं, लगा दीजिए यहाँ पे भी। सर इस तीनों में कॉमन दिख रहा है क्या, ए ले लो कॉमन, और जो ही ए कॉमन ले लोगे इसका गेम ओवर हो जाएगा। कैसे, ये देखो ए कॉमन लोगे यहाँ बचेगा वन, और वन प्लस समथिंग देखना ही नहीं है कुछ, one plus something means one, तो A is to one that is one. अब देखिए एफ ए बी सी का वैल्यू कितना आ गया, ए आया कि नहीं, तो इसको बोलते हैं मिनिमल फॉर्म और इसको बोलते हैं कैनोनिकल फॉर्म। हमेशा याद रखिएगा कैनोनिकल फॉर्म में अगर तीन वेरिएबल का फंक्शन है जैसा कि यहाँ दिख रहा है, तो इसके जो एक्सप्रेशन होगा, ये जो फंक्शन लिखा गया होगा उसमें तीनों वेरिएबल प्रेजेंट होगा, आइदर कंप्लीमेंटेड फॉर्म और अनकम्प्लीमेंटेड फॉर्म। जैसे यहाँ पे देखिए बी सी बार है, है तो प्रेजेंट, यहाँ पे बी है, यहाँ पे क्या बी बार है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन तीनों प्रेजेंट होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो फंक्शन लिखा गया है ए बी सी, वो कितना लिखा गया है, केवल ए लिखा गया है। ये इतना जो है उसका गेम ओवर हो चुका है, इसको हटा के बस क्या लिखना है यहाँ पे ए लिख देना है। तो ये किस फॉर्म में चला जाएगा, मिनिमल फॉर्म में। ओके, अब मिनिमल फॉर्म में दो टाइप होता है, एक होता है एसओपी फॉर्म और दूसरा होता है पीओएस फॉर्म। अब एसओपी फॉर्म क्या होता है और पीओएस फॉर्म क्या होता है अभी हम देखते हैं। एसओपी फॉर्म और पीओएस फॉर्म, इससे पहले हम देख लेते हैं मीन टर्म और मैक्स टर्म, इसके बाद हम वो पढ़ेंगे एसओपी और पीओएस। पहले हम देख लेते हैं क्या, mean term and max term. Sir इस सब का नाम तो सुने हैं लेकिन ये सब पता नहीं है, मतलब वैसे पूछ लेगा कोई तो मुझे नहीं बता नहीं सकते, मतलब इतना चीज़ें पढ़े हैं ना उसमें मिक्सअप है चीज़ें, लेकिन मैं इसीलिए इस चीज़ों को पहले क्लियर कर रहा हूँ, फिर क्वेश्चन में आपको जो है इस सबको टैकल करना बहुत ही अच्छा हो जाएगा। अब मीन, ये मीन टर्म क्या होता है सर, मीन टर्म क्या होता है मुझे तो पता नहीं है। तो आपको पता होगा, जनरल आप यूज करते होंगे डिजिटल ELECTRONICS में, कहीं पे कोई फंक्शन लिखा होगा तो बोलते होंगे सर ये इसका मीन टर्म है। मीन टर्म मीन्स होता है प्रोडक्ट टर्म। अगर कोई फंक्शन इस तरह से लिखा हुआ है f equal to A B plus B C plus A C, तो बोलते हैं ना ये इस, इसमें क्या है, ये है इसका मीन टर्म।
तो ये किस फॉर्म में है, ये देखिए प्रोडक्ट फॉर्म में ही तो है, ए इज टू बी लिखा हुआ है। क्या लिखा है, ए इज टू बी तो लिखा हुआ है। कोई बोलेगा ए सी क्या है, तो ए सी भी एक मीन टर्म है। ए सी क्या है, मीन टर्म लिखा है। और ये जो पूरे फंक्शन लिखा गया वो किस फॉर्म में लिखा गया, इस टोटल फंक्शन का बात करेंगे, एफ जो लिखा गया है वो किस फॉर्म में लिखा गया है, एसओपी फॉर्म में। अब दिखाएंगे आपको एसओपी फॉर्म क्या होता है और मीन टर्म का क्या रिलेशन है, दोनों पता चलेगा अभी, एसओपी फॉर्म का और मीन टर्म का दोनों का रिलेशन। तो अभी हम पढ़ते हैं मीन टर्म, मैक्स टर्म, इसके बाद एसओपी और पीओएस में भी स्विच करेंगे। अभी किसे फोकस करना है, तो मीन टर्म। तो मीन टर्म क्या होगा, it is, it is a product term, सीधा it is a product term. तो मैक्स टर्म क्या होगा, क्या बताइए मैक्स टर्म क्या होगा, तो it is a sum term, sum term. Sir समझ में नहीं आया प्रोडक्ट टर्म और सम टर्म क्या बोल रहे हैं आप, अभी समझ में आएगा ना, अभी समझाया कहाँ हूं मैं, अभी देखिए ना कैसे समझ में आता है आपको। ये सब रिप्रेजेंटेशन है, लिखा ही है रिप्रेजेंटेशन ऑफ बुलियन फंक्शन। बुलियन फंक्शन को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। ये देखिए ए बी सी, यहां लिखते हैं मीन टर्म और यहां लिखते हैं मैक्स टर्म। अभी सब समझ आएगा, ऐसा कोई चीज ना हो जो आपको समझ में ना आए। वहीं पे बोलिएगा सर रुक जाइए थोड़ा, कमेंट सेक्शन आपके लिए इसीलिए खाली है क्योंकि लाइव तो है नहीं आप लोग, तो कमेंट सेक्शन में जो भी क्वेरी होगा तुरंत पुट कीजिएगा। ए बी सी मान लेते हैं क्या, जीरो जीरो जीरो। अब इसको मीन टर्म में लिखना है, कैसे लिखेंगे भैया जल्दी बताइए। इसको मीन टर्म में लिखना है जीरो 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 को कैसे लिखेंगे, तो आपको पता जीरो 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 मीन्स क्या होगा, जीरो ही तो लिखा गया है, इतना तो पता होगा, आप डिजिटल ILECTRONICS पढ़ रहे हैं तो। जीरो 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 मीन्स क्या, जीरो। तो इसको मीन टर्म में रिप्रेजेंट करते हैं M naught, small M naught equal to A bar. Zero को क्या सिंपल, अगर मीन टर्म में बात करें तो ए जीरो को क्या कंप्लीमेंट में लिखते हैं, ए कंप्लीमेंट, कंप्लीमेंटेड फॉर्म में, इंटू बी बार। देखिए बी भी जीरो है, सी भी जीरो है, तो इसको क्या लिखेंगे, सी बार। मीन टर्म में ऐसे ही लिखा जाता है फंक्शन। तो M naught equal to A bar B bar C bar. Sir max term में क्या हो जाएगा, मैक्स टर्म में हो जाएगा capital M zero equal to A plus B plus C. इसमें जो होता है वो देखिए सम टर्म तो होता है लेकिन चीजें इसके रिवर्स में चलता है। यहाँ पे जो जीरो को लिखते थे वो कंप्लीमेंटेड फॉर्म में लिखते थे, किसमें, मीन टर्म में, लेकिन मैक्स टर्म में जो जी-, जीरो होता है उसको नॉन कंप्लीमेंटेड फॉर्म में लिखते हैं। तो यहाँ देखिए A plus B plus C. अभी देखिए इसका डायरेक्ट रिलेशन है एसओपी से और पीओएस से, इसको समझ लीजिएगा, फिर इसको डायरेक्ट हम इसको बोल देंगे एसओपी और इसको बोल देंगे पीओएस। अभी कैसे देखते रहिएगा, दोनों कनेक्ट कर देंगे बस।
अब देखिए ये जीरो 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 था, अब मान, मान लीजिए जीरो वन जीरो दे देगा, तो आपको क्या बोले, मीन टर्म में जो होता है वो जीरो को कंप्लीमेंट में लिखते हैं और वन को नॉन कंप्लीमेंटेड फॉर्म में लिखते हैं। इतना बस याद रखना है। तो ये जीरो है, ए जीरो है तो कितना हो जाएगा, ए बार हो जाएगा। ओके, बी वन है तो कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा, सिंपल नॉन कंप्लीमेंट में। सी जीरो है तो कितना हो जाएगा, सी बार हो जाएगा। अब ये होता कितना है, जीरो वन जीरो कितना होता है, तो ये चलता है। देखिए इसका ट्रिक क्या है, जिसको नहीं पता होगा, अगर पता तो सबको होगा मुझे लगता है इतना, तो ये चलता है eight four sorry four two one के फॉर्म में, अगर थ्री बिट का हो तो। तो देखिए ये कितना, कौन सा बिट ऑन है, केवल दूसरा बिट ऑन है, ये ऑन है, ये जीरो जीरो है, तो ये कितना टू हो गया ये, तो ये कितना हो जाएगा, एम टू हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे भी सेम चीज होगा लेकिन कैपिटल एम होगा टू, लेकिन यहाँ पे चीजें इसके जस्ट अपोजिट हो जाता है। जो जीरो होता है उसको लिखते हैं नॉन कंप्लीमेंटेड फॉर्म में, और जो वन होता है उसको लिखते हैं कंप्लीमेंटेड फॉर्म में। तो ए क्या है, जीरो, तो ए क्या लिखाएगा, A bar plus B plus C bar, क्योंकि सी भी जीरो है। आ रहा है समझ में? इसी तरह से आप जल्दी लिख के बताइए वन वन जीरो कितना होगा। तो सबसे पहले बात इस ये हो, लिखा हुआ कितना है, तो देखिए फोर टू वन में क्या क्या, फोर और टू, वन वन जीरो, ये बिट तो जीरो है, बाकी ये दोनों ऑन है, तो फोर और टू ऑन है तो कितना सिक्स हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा एम सिक्स, एम सिक्स और एम सिक्स लिखा हुआ है, ये दोनों वन है तो कितना हो जाएगा ए बार, सॉरी ए, क्योंकि जो वन होता है वो तो सिंपल नॉन कंप्लीमेंटेड फॉर्म में होता है, ए बी सी बार, और ये कितना हो जाएगा एम सिक्स, कितना हो जाएगा A bar plus B bar plus C. Okay, अब समझ में आया कि नहीं ये बताइए। मीन्स मीन टर्म में चीजें जो है प्रोडक्ट फॉर्म में रहेगा, मैक्स टर्म में चीजें सम फॉर्म में रहेगा। यही चीज लिखा है, it is a sum term, it is a product term. तो यहीं से तो आता है ना, ये जो प्रोडक्ट टर्म और सम टर्म दिख रहा है, तो इसी को हम बोल देते हैं sum of product, that is SOP form, और इसी को बोल देते हैं हम product of sum, that is POS form. कैसे बोलेंगे ये देखिए, अब इस सबको जोड़ दीजिए, ये, ये जो लिखा है इसको जोड़ के लिखते हैं, तो एफ इक्वल टू कितना लिखाएगा ये, A bar B C bar plus A bar B C bar plus A B C bar. तो ये देखिए क्या हो गया, जितना भी प्रोडक्ट है उसका सम है कि नहीं, देख-, देखिए ये भी प्रोडक्ट है, ये भी प्रोडक्ट है, ये भी प्रोडक्ट है, और सबको सम कर दिए, तो इसको बोलते हैं sum of product, that mean SOP short में बोलते हैं। और यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया, इसको अगर लिखें तो क्या लिखा जाएगा, A plus B plus C into A bar plus B plus C into A bar plus B bar plus C. इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो सम टर्म है उसका प्रोडक्ट हो रहा है, तो यही तो लिखे है ना, प्रोडक्ट ऑफ सम, जो सम है उसका प्रोडक्ट। तो ये देखिए सम है और सबके जितना भी सम वाला टर्म है उसको क्या कर रहा है, प्रोडक्ट कर रहा है, तो इसको क्या बोल देते हैं, POS form, that is product of sum form. Okay, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं आप लोग बता दीजिए। आई थिंक क्लियर होगा क्योंकि आप लोग तो लाइव है नहीं जो बताइएगा, क्लियर हो गया होपफुली। जिसको क्लियर नहीं हो गया एक बार रिवर्स करके वीडियो को देख लीजिएगा, सारी चीजें क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक। इसीलिए मैं इसको कनेक्ट कर दिया, मीन टर्म को डायरेक्ट एसओपी से और मैक्स टर्म को डायरेक्ट पीओएस फॉर्म से। ओके, ये सब बेसिक है, ये सब आपको पता होना चाहिए। फिर आगे का चीज़ें देखिएगा, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा शॉर्ट में करने वाले हैं हम, क्योंकि ये सब चीज़ें जब क्लियर होगा ना तो आगे कैलकुलेशन करने में मुझे बहुत ज़्यादा आसान होगा। जो क्वेश्चन को सोचने का जो टाइप होगा ना वो बहुत सारा वे में बता पाएंगे हम, ठीक। अब चलिए आगे, ये सब है रिप्रेजेंटेशन ऑफ बुलियन फंक्शन के अंदर, ये सब जितना भी चीज़ें हैं वो अभी पढ़ा रहे हैं उसी के अंदर आता है, जो रिप्रेजेंट बुलियन फंक्शन को कैसे कैसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ओके, अब देखिए यहां से एक चीज आपको दिख रहा होगा, जो मीन टर्म है और मैक्स टर्म है, नोट लिखिएगा यहाँ पे, नोट डाल के लिख लीजिएगा। मीन टर्म और मैक्स टर्म क्या है, यहाँ देखिए, यहाँ जीरो को क्या मान रहे हैं, कंप्लीमेंटेड मान रहे हैं, यहाँ जीरो को क्या मान रहे हैं, नॉन कंप्लीमेंटेड मान रहे हैं। मीन्स ये एक दूसरे क्या है, कंप्लीमेंट ही तो है। जहां पे कंप्ली वन, वन को क्या मान रहे हैं, नॉन कंप्लीमेंटेड, एक जगह वन को क्या मान रहे हैं, कंप्लीमेंटेड। मीन्स यहाँ नोट में लिखिएगा, mean term and max term are complement, complement to each other. इसी तरह ये पहला, तो दूसरा क्या हो जाएगा, SOP form and POS form are complement to each other. क्यों नहीं हो सकता है भैया, जब मैक्स टर्म और मीन टर्म हो सकता है तो क्या एसओपी फॉर्म पीओएस फॉर्म नहीं हो सकता है क्या? यही तो है, जो मीन टर्म है वो एसओपी फॉर्म और जो मैक्स टर्म है वो पीओएस फॉर्म हो गया। तो ये दोनों भी तो कंप्लीमेंट हो सकता है ना। तो ये दोनों स्टेटमेंट में डाल देगा आपको, क्योंकि यूपीएससी का फेवरेट जो है स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन पूछना। ये स्टेटमेंट वन में डाल देगा, ये स्टेटमेंट टू में डाल देगा, तो बोलेगा इस दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। इसको याद रखिएगा, ये थ्योरिकल क्वेश्चन में इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है। तो mean term max term complement to each other, similarly SOP form and POS form also complement to each other. Okay, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं ये बताइए। अब हम ये दे रहे हैं क्वेश्चन और आप लोग सॉल्व कीजिएगा जल्दी से, किसका किसका क्लियर हुआ और किसका किसका डॉट है अभी पता चल जाए, क्योंकि अब आपकी बारी आ चुकी है।
Example number one, F A B C equal to pi zero two four five. अब पाई से क्या होता है, तो पाई पीओएस फॉर्म को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। ये पाई मींस पीओएस फॉर्म को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। तो एसओपी फॉर्म का क्या है सर, एसओपी फॉर्म का सिग्मा प्लस यहाँ पे फंक्शन लिखा रहेगा zero one two three four, POS में लिखा रहता है पाई इंटू जो भी फंक्शन लिखा रहेगा यहाँ पे, ये रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ठीक। अब देखिए ये जो लिखा गया है वो पूछ रहा है F A B C equal to pi zero two four five, इसको आपको कन्वर्ट करना है, इसको आपको लेके आना है किस फॉर्म में, फाइंड करना है F, find F A B C equal to sigma into dash. ये आपको सिग्मा अब क्या हो गया, सिग्मा मीन्स एसओपी फॉर्म या मीन टर्म, इसका फाइंड करना है। ये मैक्स टर्म दिया गया है या पीओएस फॉर्म में दिया गया है, क्योंकि दोनों सेम ही चीज होता है, और आपको फाइंड करना है इसका मीन टर्म या एसओपी फॉर्म फाइंड करना है, और ये पीओएस फॉर्म गिवन है। कैसे फाइंड कीजिएगा जल्दी बताइए आप लोग, जल्दी बताइए कैसे फाइंड करके आइएगा, जल्दी बताइए। तो वीडियो को पॉज कीजिएगा और खुद से सॉल्व कीजिएगा इसको। तो अभी हम आपको बताए थे एसओपी फॉर्म और पीओएस फॉर्म दोनों क्या होता है, एक दूसरे के कंप्लीमेंट टू ईच अदर होता है। बिल्कुल सही बात है, कंप्लीमेंट होता है। मींस अगर एसओपी को और पीओएस को ऐड कर दे तो कितना हो जाएगा, वन भी हो सकता है। देखिएगा पॉइंट बता रहे हैं हम आपको, एसओपी और पीओएस को अगर ऐड कर दे तो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, बिल्कुल सही। दूसरा यहां से रिजल्ट, अगर एसओपी टर्म निकालना होगा तो क्या लिख सकते हैं, वन माइनस पीओएस लिख सकते हैं, बिल्कुल सही बात। अगर यहीं पे तीसरा टर्म अगर पीओएस निकालना होगा तो वन माइनस एसओपी कर सकते हैं। इस तीनों पॉइंट को मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट थ्री स्टार लगा के लिख दीजिए, ये बहुत ही काम ज़्यादा आने वाला है ये तीनों पॉइंट। मीन्स, मीन्स अगर एसओपी टर्म है और पीओएस टर्म है, दोनों को ऐड कर देंगे तो टोटल फंक्शन अचीव हो जाएगा, that is equals to one. Okay, one से ज़्यादा तो कुछ हो ही नहीं सकता है डिजिटल में, या तो जीरो या तो वन। जीरो है मतलब नील है, जीरो बट्टा सन्नाटा कुछ नहीं है। वन मीन्स फुलफिल है, उसके पास सब कुछ है, वो सेचुरेशन को अचीव कर लिया है। तो यहाँ देखिए एसओपी और पीओएस को जब ऐड कर देंगे, सिंपल सी बात है वन हो जाएगा, कंप्लीट बन जाएगा वो, क्योंकि आधा एसओपी है आधा पीओएस में होगा।
ओके, यहाँ देखिए अब एसओपी इक्वल टू क्या आ जाएगा, वन माइनस पीओएस, मतलब जितना वन होगा उसमें से पीओएस टर्म घटा देंगे, एसओपी आ जाएगा। सिमिलरली अगर पीओएस निकालना होगा तो वन माइनस एसओपी कर देंगे। अब चलते हैं इस क्वेश्चन पे, देखिए एक लाइन में लिखिएगा इसका आंसर। ये अभी है कि पीओएस फॉर्म में, और पीओएस फॉर्म में है जीरो टू फोर फाइव, और मुझे लिखना है एसओपी फॉर्म में, तो जो मिसिंग है वो लिख दीजिए ना, सिंपल सी बात है। और पूरे को ऐड करेंगे तो वन ही आ जाएगा, मतलब टोटल फंक्शन दिखेगा आपको। तो देखिए इसमें मिसिंग क्या क्या है, इसमें मिसिंग है वन, टू परसेंट है थ्री, फोर परसेंट है फाइव, परसेंट है सिक्स, और इसके बाद सेवन, क्योंकि तीन बिट में जो ये जो तीन वेरिएबल है ए बी सी, उससे क्या लिख सकता है, एटी तो बन सकता है आपको। टोटल नंबर ऑफ जो क्या बोलते हैं, टोटल जो कॉम्बिनेशन बनेगा कितना बनेगा, एटी तो बनेगा ना, उसको लिखा तो कितना जीरो वन से लेकर कितना सेवन तक ही तो आएगा ना, तो एटी तो बन रहा है ना। अब क्या क्या बनेगा, zero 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 one zero one zero से लेके वन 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 तक बनेगा। तो यहाँ चार ऑलरेडी प्रेजेंट है, चार और बनेगा, कौन कौन सा बनेगा, वन थ्री सिक्स सेवन। अब सबको जब ऐड कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, वन ही आ जाएगा। ऐड करके देख लीजिए सब कुछ प्रेजेंट है कि। अब देखिए यहाँ ऐड करने का मीन्स क्या है, सब कुछ प्रेजेंट होना चाहिए, एसओपी फॉर्म और पीओएस फॉर्म। देखिए यहाँ भी चार है और चार और यहाँ पे भी चार है, इस दोनों को जब ऐड कीजिएगा टोटल फंक्शन आ रहा है ना, टोटल फंक्शन मीन्स जब टोटल प्रेजेंट होगा मीन्स क्या, फुलफिल हो जाएगा, कंप्लीट बन जाएगा वो। तो कंप्लीट मीन्स क्या, वन ही होता है यहाँ पे, और एम्प्टी मीन्स क्या होता है, जीरो होता है। उस सेंस में देखिएगा, लॉजिक को समझिएगा यहाँ पे। अब वो मैथमेटिक्स है नहीं जो इसको सबको ऐड कर देंगे तो पता चला कुछ और ही आ गया, कोई बोलेगा सर ये तो कुछ और ही आ रहा है। यहाँ लॉजिक पे बेस्ड है चीज़ें, उस लॉजिक को समझिए। ओके, ये क्लियर हो गया। जब भी आपको पीओएस फॉर्म गिवन है या एसओपी फॉर्म गिवन है और POS form one minus missing number लिख दीजिएगा। देखिए one minus one minus SOP form is क्या, पीओएस प्रेजेंट है, यहाँ देखिए पीओएस प्रेजेंट है और एसओपी निकालना है, तो इसमें से ये कितना थ्री वेरिएबल का है तो एट होगा, एट ही फंक्शन बनेगा ना, जीरो से लेकर कितना सेवन तक, और प्रेजेंट है zero two four five, missing क्या है one three six seven, complete बन गया। That's is your SOP form, game over. ठीक, ये तो एक टाइप हो गया, एक टाइप का और क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में, अभी दिखाता हूं मैं आपको। ये तो मीन टर्म के फॉर्म में दे दिया जो वन टू फोर के फॉर्म में, अब दे देगा वेरिएबल के फॉर्म में कैसे, ये देखिए x bar plus y equal to x plus z, then max term पाई इक्वल टू कितना होगा, ये पाई में भरना है, इसमें क्या होगा, ये दिया गया एफ इक्वल टू इस फॉर्म में, then max term equal to pi में क्या होगा ये आपको निकालना है। अब इसको कैसे करेंगे सर, जल्दी बताइए आप लोग, इसको कैसे करेंगे। वीडियो को पॉज कीजिएगा और खुद से सॉल्व कीजिएगा इसको। अब सॉल्व नहीं कीजिएगा, ये आपका होमवर्क रहा, इसको मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूं क्योंकि अभी तो इस टाइप का क्वेश्चन क्या ही हूं। ये आपका होमवर्क रहा, ये आपको आंसर निकाल के कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है और सारे स्टूडेंट का कमेंट आना चाहिए, जितना व्यूज जाएगा सारे स्टूडेंट का कमेंट सेक्शन में दिखना चाहिए इस क्वेश्चन का आंसर। देख, होमवर्क क्वेश्चन लिख करके कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, होमवर्क क्वेश्चन वन का आंसर है सर, ओके। और मैं कमेंट चेक करूंगा और सबका रिप्लाई ट्राई करूंगा, सबका रिप्लाई दे पाऊं, ओके। जो भी गलत सही आएगा जो कुछ भी, इसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आप लोग, ओके। अब चलते हैं आगे, अब चलते हैं आगे। अब रिप्रेजेंटेशन ऑफ बुलियन फंक्शन भी कंप्लीट कर लिए हम। अब क्या पढ़ेंगे सर, अब देख लेते हैं थोड़ा ड्यूलिटी क्या होता है। क्या ड्यूलिटी क्या होता है, डुअल फंक्शन जिसे बोलते हैं आप, वो क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। डुअल क्या होता है, इसमें से बहुत सारे लोगों को पता भी होगा डुअल क्या होता है। और ये डुअल है बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट, लेकिन है बहुत इंपॉर्टेंट। फिर मैं फिर से मैं बोल रहा हूँ, है छोटा सा कॉन्सेप्ट लेकिन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और यहाँ पे दो तरह की चीज़ें होती है डुअल में, जो है दो तरह की चीज़ें होती है, एक होता है पॉजिटिव लॉजिक और एक होता है नेगेटिव लॉजिक। अब सर ये सेंस क्या है पॉजिटिव लॉजिक का और नेगेटिव लॉजिक का, समझिएगा इसको, यही दोनों चीज़ पे चलता है ये। एक होता है पॉजिटिव लॉजिक और एक होता है नेगेटिव लॉजिक। सर ये पॉजिटिव लॉजिक क्या होता है और ये नेगेटिव लॉजिक क्या होता है? तो पॉजिटिव लॉजिक के केस में होता है जब हायर वोल्टेज होगा उसको लॉजिक वन बोलेंगे। पॉजिटिव लॉजिक के केस में जो हायर वोल्टेज होगा जिसको लॉजिक वन बोलेंगे। क्या? हायर वोल्टेज, जो हायर वोल्टेज होगा उसको नाम देंगे हम लॉजिक वन। सिंपल सी बात है, जब हायर वोल्टेज को लॉजिक वन नाम दिए तो लोअर का नाम क्या देंगे? लॉजिक जीरो। और जो इस तरह के रूल को फॉलो करेगा that is your positive logic. क्या हो जाएगा? तो एक ही चीज याद रखना, हायर वोल्टेज को लॉजिक वन मानेंगे तो वो किसमें, किस केस में होगा? पॉजिटिव लॉजिक में। नेगेटिव लॉजिक में क्या होगा? तो पता है इसका जस्ट अपोजिट तो होने वाला है, पॉजिटिव वैसे भी नेगेटिव अपोजिट है, तो इसमें क्या मानेंगे? इसमें जो हायर वोल्टेज होगा हायर वोल्टेज होगा उसको क्या मानेंगे, लॉजिक जीरो मानेंगे। आया समझ में? अब देखिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हायर वोल्टेज का बात कर रहा हूं, याद रखिएगा आप हायर वोल्टेज। तो जनरली जो डिजिटल ELECTRONICS में चीजें चलते हैं जीरो वोल्ट या फाइव वोल्ट, तो यहां पे देखते हैं क्या जीरो वोल्ट, ओके, और यहां पे दे रहे हैं हम माइनस फाइव वोल्ट। जल्दी बताइए ये कौन सा लॉजिक होगा, ये कौन सा लॉजिक होगा। तो हम आपको बोले हैं पॉजिटिव लॉजिक के केस में हायर वोल्टेज को मानते हैं लॉजिक वन, तो पता है जीरो वोल्ट और माइनस फाइव वोल्ट कौन सा हायर है, जीरो वोल्ट। कोई भी जल्दबाजी में माइनस फाइव को नहीं, फाइव देख के बस उसको हायर कर देगा। Zero volt is higher than minus five volt, तो ये हो जाएगा लॉजिक वन, सिंपल सी बात है, ये हो जाएगा logic zero in case of positive logic. यही चीज नेगेटिव लॉजिक में क्या होगा, यही चीज नेगेटिव लॉजिक में क्या होगा, जीरो वोल्ट और यहां पे है माइनस फाइव वोल्ट। तो जीरो वोल्ट क्या है, हायर वोल्टेज है, और हायर वोल्टेज को क्या बोलते हैं यहाँ, लॉजिक जीरो, तो ये हो जाएगा लॉजिक जीरो और ये हो जाएगा लॉजिक वन। बस जस्ट इसका अपोजिट इसमें चलता है। तो एक ही चीज याद रखना है आपको, in case of positive logic जो हायर वोल्टेज होगा उसको मानते हैं लॉजिक वन, दैट्स इट। एक ही चीज याद रखना है, दोनों चीज याद रखिएगा कंफ्यूजन आएगा, और फिर जब कंफ्यूजन आएगा एग्जाम में गेम ओवर हो जाएगा आपका, क्योंकि ऑप्शन इसी तरह से फ्रेम करेगा वो आपको। तो हमेशा याद रखना है in case of positive logic higher voltage is logic one, that's it, बस। अब इसमें से तो हायर लोअर आप पता ही करेगा, जीरो वोल्ट फाइव वोल्ट। इसी तरह से अगर नेक्स्ट एग्जाम्पल लिया जाए, एक, एक और, और एग्जाम्पल देखें तो आपको अगर दे दिया जाए फाइव वोल्ट और जीरो वोल्ट, बताइए क्या फाइव वोल्ट और जीरो वोल्ट में फाइव वोल्ट क्या है, हायर है जीरो वोल्ट से, तो ये कितना हो जाएगा लॉजिक वन, और ये कितना हो जाएगा लॉजिक जीरो। किसके केस में, इस तरफ लिखा है मतलब पॉजिटिव लॉजिक के केस में बोल रहा हूं, सेंस में बोल रहा हूं, ओके। अब इसी तरह से चीजें चलेगा इसमें, कैसे देखते रहिए कैसे चलेगा। तो डुअलिटी जो यूज होता है बेसिकली वो यही है, पॉजिटिव लॉजिक को नेगेटिव लॉजिक में कन्वर्ट करने के लिए यूज किया जाता है। किसके लिए यूज किया जाता है सर? तो पॉजिटिव लॉजिक को नेगेटिव लॉजिक में कन्वर्ट करने के लिए क्या यूज करते हैं, डुअलिटी थ्योरम यूज करते हैं। क्या? Duality theorem is used to convert Positive logic to negative logic, बस एक लाइन। पॉजिटिव लॉजिक से नेगेटिव लॉजिक में कन्वर्ट करने के लिए क्या यूज करते हैं? ड्यूअलिटी थ्योरम, या इसी को डुअलिटी बोला जाता है। ओके, अब इसमें क्या होता है, तो इसमें पता होगा एंड गेट को किसमें कन्वर्ट करते हैं, एंड किसमें होता है, एंड लॉजिक और लॉजिक में कन्वर्ट होता है, और और लॉजिक एंड लॉजिक में कन्वर्ट होता है। इसी तरफ दोनों तरफ एरो लगा दे रहे हैं, दो चीज को एक ही में लिख रहे हैं, मतलब एंड को और में कन्वर्ट करता है और और को एंड में कन्वर्ट करता है। क्या चीज, ये ऊपर में लिख देते हैं डुअलिटी है, ये डुअल हमेशा याद रखिएगा, डुअल एंड कंप्लीमेंट दोनों डिफरेंट डिफरेंट चीजें होता है। डुअल अलग होता है, कंप्लीमेंट अलग होता है। क्या क्या, डुअल एंड कंप्लीमेंट, नोट बना के जिसको कंफ्यूजन लिख दीजिएगा, duality and complement both are different, दोनों अलग अलग चीज होता है, सेम नहीं होता है। बस क्योंकि आप लोगों को कंफ्यूजन होगा जब बहुत सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा जब इसको सोल्व करेंगे तो सेम ही आएगा रिजल्ट इसका, तो बोलेगा सर दोनों सेम ही चीज़ होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, दोनों डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं। ओके, अब एंड का लॉजिक, सॉरी डुअल क्या होगा, और, और का डुअल कितना होता है, एंड, इस, इसीलिए दोनों तरफ एरो लगा के लिखे हैं। ओके, अब देखिए कोई बोलेगा सर नोट गेट का लॉजिक, तो नोट का नोट ही होता है, फिर इस नोट का नोट ही होगा, सिंपल सी बात है, नोट का नोट ही होगा। अब क्या बचा, नैंड, नैंड का लॉजिक क्या होगा, नॉर, और फिर नॉर का क्या होगा, नैंड, इसलिए दोनों तरफ एरो लगा दिए हैं। इसके बाद जो है क्या पता है, एंड को क्या है इस तरह से लिखते हैं, ये कन्वर्ट हो जाता है प्लस में और प्लस फिर कन्वर्ट हो जाता है ये डॉट में, ये और लॉ ये एंड लॉ, ये जो कि लिखा हुआ है एंड को और से, ठीक। और एक बचता है कांस्टेंट में, तो वन को जो डुअल होता है जीरो, और जीरो का डुअल क्या कितना होता है वन, वन का डुअल जीरो और जीरो का डुअल वन। लेकिन, लेकिन कोई वेरिएबल है, मान लीजिए a, a is any variable, इसका अगर डुअल निकालेंगे तो एज इट इज ए ही रहेगा, याद रखिएगा हमेशा, ए का डुअल ए ही रहेगा, एक्स का डुअल एक्स ही रहेगा, वाई का डुअल वाई ही रहेगा। लेकिन यही चीज अगर कंप्लीमेंट होता तो ए का कंप्लीमेंट ए बार हो जाता है, है ना डिफरेंट चीज। मैं बोला था ना डुअल और कंप्लीमेंट अलग अलग चीजें हैं। ए का जब निकालेगा डुअल तो ए ही होता है, एक्स का डुअल एक्स ही आएगा, means variable as it is रहता है, वेरिएबल एज इट इज रहेगा इन केस ऑफ डुअल। इसको लिख दीजिएगा आराम से नोट में, जो भी वेरिएबल होगा एज इट इज लिखा जाएगा। अगर ए है तो ए लिखा जाएगा, के है तो के लिखा जाएगा, मतलब वेरिएबल की variable as it is. Dual के फॉर्म में अगर वेरिएबल करेंगे तो उसको एज इट इज रख देंगे। ओके, ये हो गया डुअलिटी का कॉन्सेप्ट। अब इसको थोड़ा देख लेते हैं एक एग्जाम्पल।
अब इसका एग्जाम्पल देखना ही बहुत जरूरी है, तभी तो पता चलेगा ना कितना समझ में आया। एग्जाम्पल दे, देख लेते हैं एक। F equal to A B plus B C plus A C, A B plus B C plus A C, ये है एग्जाम्पल। इसका निकालना है क्या, डुअल। तो इसको ऐसे भी लिखते हैं एफ डी या डुअल ऑफ एफ भी पढ़ते, इसको कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये होता क्या है, तो अभी बताए थे हमें एंड लॉजिक किसमें कन्वर्ट होता है, और लॉजिक में। और लॉजिक किसमें कन्वर्ट होता है, एंड लॉजिक में। तो ये देखिए इस दोनों के बीच में क्या है, एंड लॉजिक ही तो है ना, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, और में। कितना हो जाएगा, ए प्लस बी। लेकिन अब देखिए इसके और इसके बीच में क्या है, और लॉजिक लगा, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एंड में। और ये फिर क्या हो जाएगा, बी प्लस सी, फिर ये किसमें जाएगा, एंड में, और ये कितना हो जाएगा, ए प्लस सी। अब इसको जब सॉल्व कीजिएगा आप तो फिर से क्या आएगा, इसको सॉल्व कीजिएगा आप लोग, आप लोगों का काम है सॉल्व करना, पहले इसको एज इट इज रखिएगा, इस दोनों, इस ब्रै-, दोनों ब्रैकेट को ओपन करके लिखिएगा, मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ इसका रिजल्ट, फिर जो बचेगा उसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो फंक्शन जो सॉल्व करके वो, वो आएगा A B plus B C plus C A या ए सी, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पता है एंड, एंड लॉजिक जो है वो कम्यूटेटिव लॉ को होल्ड करता है, मतलब इनपुट को इंटरचेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ए सी और सी ए कोई दिक्कत नहीं है, दोनों सेम ही चीज लिखा हुआ है। यही चीज आ गया, देखिए यही चीज तो एफ में भी दिया गया था और यही चीज फिर से आ गया, means F dual equal to क्या आ गया, एफ आ गया, और इसी को बोला जाता है self dual. Self dual means जब एफ दिया हुआ है और उसका डुअल करने पे वही फंक्शन आ जाए, देखिए एफ डुअल इक्वल टू यही फंक्शन आ जाए जो गिवन फंक्शन था, मींस ये जो फंक्शन है वो सेल्फ डुअल फंक्शन है। कैसा फंक्शन है, सेल्फ डुअल फंक्शन है। ओके, तो इसको क्या बोलेंगे, self dual function. Means F dual equal to अगर एफ आ जाए, F is a given function, then it is called self dual function. Okay, इतना समझ में आ गया कि नहीं ये बताइए, इतना क्लियर हो गया आपको। अब कोई बोलेगा सर मान लीजिए एन वेरिएबल गिवन होगा तो उसमें सेल्फ डुअल फंक्शन कितना होगा और डुअल फंक्शन कितना होगा, ये, ये, ये भी तो पूछ सकता है ना, बिल्कुल पूछ सकता है। इसको भी देख लेते हैं, जैसे हम बूलियन फंक्शन के फॉर्म में देखे थे चीजों को।
कितना? एन वेरिएबल, एन वेरिएबल अगर प्रेजेंट हो, कुछ भी एन वेरिएबल का प्रेजेंट हो सकता है। इसकी केस में पूछेगा self dual, self dual function कितना होगा। तो आपको याद रखने रखना है सेल्फ डुअल फंक्शन जो होगा वो होगा two to the power two to the power n minus one, two to the power two, two to the power n minus one. ये क्या होगा? Self dual function. लेकिन अगर पूछ देगा यहीं पे, वर्ड को समझिएगा सही से, डिस्टिंक्ट क्या पूछेगा? Distinct Boolean function, number of self dual function, तो ये हो जाएगा distinct Boolean function, distinct Boolean function, तो ये कितना होगा? ये हो जाएगा two to the power two to the power n, two to the power two, sorry two to the power two to the power n, यही तो लिखा गया है ना। अब हम एन इक्वल टू मान लेते हैं यहाँ पे टू, लेट्स लेट मान लेते हैं। एन का मतलब एन मीन्स क्या, वेरिएबल दो दिया गया है, कोई भी दो वेरिएबल होगा, एक्स वाई कुछ भी, वो जीरो वन कुछ भी दो वेरिएबल दिया गया है। तो सेल्फ डुअल फंक्शन कितना होगा और डिस्टिंक्ट बुलियन फंक्शन कितना होगा। ओके, तो डिस्टिंक्ट बुलियन फंक्शन के बारे में तो आपको आइडिया लग गया है। अभी जो बताए थे टोटल जो बुलियन फंक्शन कितना होगा वो डिस्टिंक्ट ही था, अलग अलग ही था, तो कितना होगा यहाँ पे, जब दो के केस में कितना आता था, सोलह ही तो आता था ना, और यहाँ से निकालेगा तो कितना, two to the power two to the power two, तो two to the power two कीजिएगा तो two to the power four, और ये कितना आएगा, सिक्सटीन ही तो आएगा ना। तो ये तो गेम सही है इसका। इसका क्या, self dual function, self dual function कुछ नहीं करना है, two to the power two to the power n minus one put कर दीजिए एन का वैल्यू, बताइए जल्दी से कितना आंसर होगा, कितना हो जाएगा, एन का वैल्यू कितना है टू, तो टू माइनस वन कितना हो जाएगा वन, और ये कितना हो जाएगा फोर। तो सिक्सटीन जो निकला था, सिक्सटीन जो टोटल डिस्टिंक्ट बुलियन फंक्शन निकला था, उसमें से चार ही फंक्शन ऐसा होगा जो सेल्फ डुअल नेचर का होगा। देखिए चार ही तो आया ना, तो इस सिक्सटीन जो बुलियन फंक्शन था वो लिखना था आपको, इसमें से चार मैं लिख चुका था आपके, आपको चार आपको लिख के दे दे दिया था, मैं ट्वेल्व आपको लिखना था। उस जब सिक्सटीन पूरा आ जाएगा उसमें से देखिएगा चार ही ऐसा फंक्शन ऐसा दिखेगा जो कि सेल्फ डुअल नेचर का होगा। अब सेल्फ डुअल नेचर का क्या होता है, जिसमें F equal to F dual होगा, और जो इसको सेटिस्फाई करेगा मीन्स ये क्या है, सेल्फ डुअल है। ओके, वही होगा क्या, सेल्फ डुअल कहलाएगा। ठीक, अब चलिए इतना कंप्लीट हो गया आप लोगों को।
यहाँ पर डुअलिटी भी आप लोग पढ़ लिए। अब अब डुअलिटी का क्वेश्चन देख लेता हूं मैं। अभी तक जितना पढ़े हैं सारे कॉन्सेप्ट पे, ऐसा नहीं है डुअलिटी, डुअलिटी का क्वेश्चन करवा दिया, अब सारे कॉन्सेप्ट है। क्वेश्चन नंबर पहला, question number first, x plus y is to x plus y bar plus x y bar x bar y bar plus x bar, ये इसके ऊपर बार लगा है, सिंप्लीफाइज टू। चार ऑप्शन गिवन है आपके पास, ए ऑप्शन है एक्स, बी ऑप्शन है वाई, सी ऑप्शन है एक्स वाई और D and last option that is your x plus y. Video को पॉज कीजिए और खुद से इसको सॉल्व कीजिए। ओके, जल्दी से सॉल्व कीजिए इसको, जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए। वीडियो को पॉज कीजिए, सॉल्व कीजिए, कौन सा आंसर आएगा इसका ए बी सी डी में से। तो देखिए अभी तक जितना पढ़े हैं सारा कॉन्सेप्ट है इसमें, ऐसा नहीं है कि अभी लास्ट में जो डुअलिटी पर है उस पर बेस्ड नहीं है, सारा कॉन्सेप्ट है। वैसे भी डुअलिटी पे स्पेशलाइज्ड क्वेश्चन बहुत कम दिखेगा आपको, इसका यूज हो जाएगा बीच में, या फिर जब स्टेटमेंट डालेगा तो उसमें डाल देगा, डुअलिटी भी डाल देगा और कंप्लीमेंट डाल देगा आपको कंफ्यूज करने के लिए। और बहुत समय ऐसा आया जो डुअलिटी पे डायरेक्ट क्वेश्चन भी फ्रेम करके आया है, तो इसीलिए उसको पढ़ना जरूरी था। और आपको पता है यूपीएससी में हर टॉपिक को टच करना है, चाहे वो छोटी टॉपिक हो चाहे वो बड़ी टॉपिक हो, मुझे नहीं पता कहाँ से क्वेश्चन वो फ्रेम करके दे दे, वो सारे टॉपिक को टच करता है। तो इसीलिए हर छोटी छोटी चीज़ों को कवर करें, चाहे वो थ्योरिकल हो चाहे वो न्यूमेरिकल अप्रोच का हो, ठीक, और आपको अच्छी तरह पता होगा। तो देखिए इसको मैं सोल्व कर रहा हूँ, कुछ नहीं है, सिंपल। देखिए ये इसको तो ब्रेक कर दीजिए, सबसे पहले इस दोनों को ब्रेक कर दीजिए, और यहाँ क्या है, ऊपर में क्या लगा है, कंप्लीमेंट लगा है, तो कंप्लीमेंट तो किसमें आता है, डिमॉर्गन थ्योरम में, डिमॉर्गन थ्योरम लगा दीजिए। तो पहले मैं इसको ब्रेक कर लेता हूँ, इसको जब ब्रेक करूंगा तो कितना लिखूंगा ये बताइए। इसको ब्रेक करके डायरेक्ट लिखूंगा मैं, लेकिन अभी एक स्टेप कर देता हूँ एक बार। ये देखिए x into x plus y bar plus y into x plus y bar, मैं डायरेक्ट लिखूंगा, इसको कैसे बताऊंगा आपको अभी देखते रहिए। तो ये कितना हो गया, ये हो गया x plus x y bar x y plus zero, तो हटा दीजिए ये।
ठीक, इतना आ गया। अब देखिए इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो ये डी मॉर्गन थ्योरम लगा है। डी मॉर्गन थ्योरम देखिए ये एक टर्म और ये एक टर्म, क्योंकि देखिए ये अलग है, ये अलग है और इसके ऊपर कंप्लीमेंट लगा है। तो आपको डी मॉर्गन का फर्स्ट थ्योरम पता होगा, ए प्लस बी का जब कंप्लीमेंट होता था तो क्या हो जाता था, A complement into B complement, अलग अलग कंप्लीमेंट हो जाएगा, लेकिन ये जो और लॉजिक है एंड लॉजिक में कन्वर्ट हो जाता है। सिमिलर काम यहाँ पे होगा, क्या सर प्लस का साइन यहाँ पे तो लगा दीजिए, बाकी इसको इसके, इसके रूल के थ्रू लगा दीजिए। तो एक्स बार वाई बार के बार इंटू एक्स का डबल बार, पता है किसी के का दो बार अगर कंप्लीमेंट लेते हैं तो क्या हो जाता है, फंक्शन एज इट इज आ जाता है। अब देखिए इसको तो एज इट इज रहने दीजिए क्योंकि ये तो ऑलरेडी सोल्व हो चुका है, इसको थोड़ा प्रो-, प्रोसीड कर देते हैं। कैसे, ये देखिए फिर यहाँ पे देखिए कंप्लीमेंट लगा और दोनों अलग अलग फंक्शन है। फिर से एक और second Boolean theorem, sorry second De Morgan क्या था, ए इज टू बी का कंप्लीमेंट कितना हो जाता था, A complement plus B complement, यही होता था। कर दीजिए बिल्कुल, क्या हो जाएगा, एक्स का डबल कंप्लीमेंट प्लस वाई का डबल कंप्लीमेंट, और बाहर में तो बैठा हुआ है ना एक्स, उसको तो छोड़ना नहीं ना है ना। अब देखिए कितना हो गया, ये भी एक्स हो गया, हटा दीजिए इसको यहाँ से डायरेक्ट, डबल कंप्लीमेंट रिमूव हो जाएगा, एक्स ही आएगा। अब देखिए जब एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई किया जाए कितना आएगा, अब मैं इसको एक बार लिख देता हूँ, X plus X Y bar plus X Y. अब देखिए एक्स को जब एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया जाए कितना आएगा, एक्स, क्योंकि पता है ए को एक से मल्टीप्लाई कर देते ए ही आता है। फर्स्ट क्लास का फर्स्ट सेशन देखिएगा, यही सब चीजें बताया गया था बेसिक्स। और एक्स को वाई के साथ मल्टीप्लाई करें कितना होगा, एक्स वाई। अब इस पांचों टर्म में X, X Y bar, X Y plus X plus X Y, क्या चीज दिख रहा है common, X X X X X, ले लीजिए एक्स कॉमन, कितना आएगा वन प्लस समथिंग, देखना नहीं है क्या आएगा, X is to one, that is your X. कौन सा ऑप्शन है देखिए, A option is the correct option, A option is the correct option. इसमें देखना नहीं है, बस वन दिख जाए ना, प्लस में कुछ भी दिखे, कुछ भी वन प्लस समथिंग वन ही होने वाला है। और बाहर में जो कॉमन लिए हो उसको वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वही वेरिएबल एज इट इज दिखने वाला है। तो one is to something, X is to something, X ही दिखेगा, sorry X is to one X ही दिखेगा। क्लियर हुआ कि नहीं ये बता दीजिए आप लोग, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं ये बताइए, यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं ये बताइए। एक और बहुत अच्छा सा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकेंड, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है ये, question number second, question number second, क्वेश्चन है y equal to A plus B bar C in canonical SOP form, in canonical SOP form पूछ रहा है आपको। यही तो खूबसूरती है ई, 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 सॉरी, ESE के एग्जाम में, जो चार ऑप्शन भी देता है आपको, अप्रोच बता देता है जो कैसे सॉल्व करना है इसको। ए बी सी डी, जल्दी से कीजिए इसको सॉल्व, आंसर जल्दी से आना चाहिए। मैं ऑप्शन लिख रहा हूं यहाँ पे, sigma equal to one three five six seven, sigma equal to one four five six seven, sigma equal to two three five six, sigma equal to two three five seven. क्या पूछ रहा है? Canonical SOP form, this is important. Canonical और एसओपी फॉर्म दोनों इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। क्या सर, सर कैनोनिकल और एसओपी फॉर्म फोकस कीजिएगा, इस दोनों वर्ड को फोकस कीजिएगा, ये दोनों अपने आप में इस क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये दोनों। एक तो कैनोनिकल, अब सर कैनोनिकल क्या होता है अभी जस्ट बताए हम। कैनोनिकल फंक्शन, कैनोनिकल फॉर्म ऐसा फॉर्म होता है जिसमें वेरिएबल का सारे वेरिएबल प्रेजेंट होना चाहिए, चाहे वो कंप्लीमेंट फॉर्म में प्रेजेंट हो, चाहे वो अनकम्प्लीमेंटेड फॉर्म में प्रेजेंट हो। तो यहाँ पे देखिए वेरिएबल कितना है, ए बी सी, सिंपल सी बात है, कितना तीन वेरिएबल होगा, ए बी सी, तीनों वेरिएबल प्रेजेंट है नहीं, ये जो गिवन फंक्शन है। तो इसको सबसे पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, कैनोनिकल फॉर्म में। अब कन्वर्ट कैसे करेंगे ये देखिए, इसको सर कन्वर्ट कैसे करेंगे कैनोनिकल फॉर्म में, y इक्वल टू कितना दिया गया, a plus B bar C. तो आपको पता है यहाँ पे अगर कुछ नहीं है तो कितना, वन तो लिखा होगा, फिर नहीं तो वन तो लिखा होगा। अब देखिए वन छिपा हुआ रहता है, इसको जब जूम कीजिएगा, जैसे फोटो कोई खींचते हैं आप जूम करते हैं तो बहुत सारा चीज दिखने लगता है। तो ये अभी ए दिख रहा है केवल, और इसको जब जूम कीजिएगा तो दिखेगा ये वन से मल्टीप्लाई है, और थोड़ा जूम कीजिएगा तो फिर दिखेगा वन से मल्टीप्लाई है। लेकिन, लेकिन ये जो वन है वो बी प्लस बी बार को शो कर रहा है, और ये जो वन है वो सी प्लस सी बार को शो कर रहा है। आपको देखना है, उसको जूम करके दिखना है। अब इसको जब जूम कीजिएगा तो वन है क्या, बी प्लस बी बार के फॉर्म में, और ये वन दिख रहा है सी प्लस सी बार के फॉर्म में। अब देखिए इस फंक्शन को कैसे लिखेंगे, हो गया ऐसा गेम ओवर। अब इस ए को क्या लिख सकते हैं, A into B plus B bar C plus C bar. देखिए तीनों आ गया, प्रेजेंट हो गया, क्योंकि तीन ही वेरिएबल है इस फंक्शन में। प्लस यहाँ पे बी बार सी ऑलरेडी लिखा गया है, लेकिन ए नहीं है, तो ए वन के फॉर्म में ही होगा, तो वन के फॉर्म में क्या होगा, ए प्लस ए बार हो जाएगा, ए प्लस ए बार हो जाएगा। बस इसको सॉल्व कीजिए, आ जाएगा कैनोनिकल फॉर्म में चीजें। कैसे देखिए, ए को बाहर ही रखिए अभी, इसको सॉल्व कर लीजिए तो B C plus B C bar. अब देखिए बी बार दो से फिर मल्टीप्लाई होगा तो कितना, B bar C plus B bar C bar plus ये कितना हो जाएगा, A B bar C plus A bar B bar C. अब देखिए ए से सबको मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा ये A B C plus A B C bar plus A B bar C plus, sorry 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 यहाँ पे बी बार सी बार होगा, क्योंकि बी से इससे एक बार इससे मल्टीप्लाई होगा तो बी बार सी, इस पर इससे मल्टीप्लाई होगा बी बार सी बार, तो A B bar C bar. Calculation में मिस्टेक नहीं करना है, छोटी छोटी कैलकुलेशन है, लिख के करिएगा सही से, तुक्काबाजी और हवाबाजी किए तो बस हो जाएगा गेम ओवर एग्जाम में। तो ये आएगा प्लस कितना है ए बी बार सी, देखिए A B bar C already लिखा गया है तो ए और ए को ऐड कीजिएगा, ए ही आएगा, दो टर्म को लिखने का कोई मीनिंग ही नहीं है। और A bar B bar C आ गया है क्या, नहीं आया है सर, इसको लिख देते हैं A bar B bar C. देखिए ये दोनों ऑलरेडी ये प्रेजेंट है यहाँ पे, यही चीज यहाँ पे प्रेजेंट है, तो दो चीज को लिखने का कोई मीनिंग नहीं, इसलिए इसको हम पहले एलिमिनेट कर दिए, इसको पहले एलिमिनेट कर दिए, इसीलिए पांच ही फंक्शन यहाँ दिख रहा है। तो एक दो तीन चार और दो छः, तो ये और ये दोनों सेम आ रहा था, ये दोनों इसलिए एक को एलिमिनेट कर दिए, क्योंकि ए प्लस ए ए ही होता है, प्रॉपर्टी पता है। अब देखिए इस फॉर्म में आ गया y का वैल्यू, तो ये आ गया, ये जो आ गया ये आया किसमें, कैनोनिकल फॉर्म में आ चुका है, ठीक। अब जो ये कैनोनिकल फॉर्म में है और एसओपी फॉर्म में है कि नहीं, ये देखिए एसओपी फॉर्म में मिस क्या होता है, सम ऑफ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का सम है कि नहीं, ये देखिए प्रोडक्ट का सम है, देखिए प्रोडक्ट का सम है, देखिए प्रोडक्ट का और टोटल का सम है, मतलब ये तो कैनोनिकल एसओपी फॉर्म में आ चुका है, लेकिन इस फॉर्म में तो आंसर नहीं दिया गया है, आंसर तो जीरो वन टू फॉर्म में दिया गया है, तो हम इसको कन्वर्ट करना तो सिखाए थे मीन टर्म के टर्म में, यही चीजें तो सिखाए थे आज शुरुआत का जो सेशन था, शुरुआत का जो हाफ एन आवर था, उसमें यही सब चीजें बताए थे कैसे कन्वर्ट करना है इसको। ये क्या लिखा गया है एसओपी फॉर्म में, क्या लिखा जाता है, जो नॉन कॉम्प्लीमेंटेड होता है वन को शो करता है, तो ये कितना हो जाएगा वन वन वन, ये कितना वन वन जीरो, ये कितना वन जीरो वन, ये कितना वन जीरो जीरो, ये कितना जीरो जीरो वन। तो ये क्या लिखा हुआ है, सेवन लिखा हुआ है, फोर टू वन से देखिए तीनों बीट ऑन है, फोर टू वन सेवन ऐड हो जाएगा डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो, फोर टू सिक्स कितना फोर और वन फाइव, कितना ये फोर, ये कितना वन, बाकी दोनों बीट ऑफ है, जीरो है। अब देखिए कितना आ गया, one four five six seven. तो सिग्मा के टर्म में लिखेंगे क्योंकि एसओपी फॉर्म में सिग्मा ही लिखते हैं। कितना हो जाएगा one four five six seven. कौन सा ऑप्शन है देख लीजिए आप, one four five six seven, one four five six seven, B is the correct option, B is the correct option. देख लीजिए कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अब बोलेगा सर कैनोनिकल एसओपी फॉर्म तो सबको आता है, सब कर लेगा, तो वेल एंड गुड है। आपको अगर पता है तो बस वन मिनट के, वन मिनट के अंदर कैलकुलेशन करके टिक करके आगे बढ़ जाए, बहुत अच्छी बात है। अगर आ गया पता है आपको तो आपका रिवीजन हो गया, आपका रिकॉल हो गया। और जिसको नहीं पता उसको समझ में आया कि नहीं ये बता दीजिए आप लोग। और समझ में आ गया है तो बस लिखिए कमेंट सेक्शन में, सर समझ में आ गया चीज़ें, और कितना समझ में आ रहा है, फील कर पा रहे हैं कि नहीं, लेक्चर को फील कर पा रहे हैं कि नहीं, सर हाँ समझ में आ रहा है क्लियर। तो ये सब बहुत आसान चीज़ें हैं, वैसे कुछ है ही नहीं, बोले ना पूरे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स इसी वे में चलेगा, बस लॉजिक को समझना है, इसके पीछे लॉजिक क्या है, क्वेश्चन के पीछे का लॉजिक समझ लीजिएगा, क्वेश्चन आसान हो जाएगा आपको। ठीक, तो ऑलमोस्ट सेकेंड सेशन जो ये आज का सेकेंड ये जो क्रैश कोर्स का सेकेंड डे था आज लेक्चर टू, तो यहाँ तक हम कवर करते हैं लेक्चर टू में। कहाँ तक शुरुआत कहाँ किए थे, बुलियन थ्योरम से शुरुआत किए थे और यहाँ तक पहुंच गए हम, कैनोनिकल डुअलिटी तक पहुंच चुके हैं। ऑलमोस्ट वन पार्ट जो है इसका कवर हो चुका है। अब केमैप वाला पोर्शन बचा है, तो इसके बाद दो लेक्चर जो है, लेक्चर वन और लेक्चर टू, कल होगा आपका लाइव सेशन। लाइव सेशन में क्या होगा, तो हम दोनों मिलकर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन ही डिस्कशन करने वाले हैं जो अभी तक कवर किए हैं। तो इसीलिए आप लोग अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा इसको, जितना अभी तक कवर कर-, करवाया गया है और जितना क्वेश्चन करवाया है उसको भी अच्छी तरह देख लीजिएगा। कल जो आने वाला है लैब सेशन, उसमें इसी पे जो इसी टॉपिक पे बेस्ट मैं क्वेश्चन फ्रेम करके लेके आऊँगा, अच्छा क्वेश्चन जो कि आपका इसी टॉपिक पे बेस्ट होगा और कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा, वो ISRO का भी हो सकता है, वो BARC का भी हो सकता है, वो ESE का भी हो सकता है। ठीक, तो उसी पे बेस्ट क्वेश्चन फ्रेम करके लाएंगे और सुपर फॉर्म में एंजॉय करने वाले हैं। ओके, तो मिलते हैं फिर, फिर कल के सेशन में, तब तक आप लोग एंजॉय करते रहिए और देखते रहिए genique को। Thank you, thank you so much.